Good morning class, welcome to you all in moral science e-learning class. Class हमने प्रीवियस क्लास में चैप्टर सेवन पढ़ा था जो कि था ट्रैफिक सेंस के बारे में। I hope आपको वो समझ में आ गया होगा कि उसमें बताया गया था कि ट्रैफिक रूल्स से चलना चाहिए। गवर्नमेंट ने हमारे ट्रैफिक रूल्स में क्या-क्या रूल्स बनाए हैं वो उस पर अमल करना चाहिए, उन्हीं हिसाब से चलना चाहिए। आज हम न्यू चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं, so let start chapter eight, overcoming disabilities. अपनी माजूरी पर काबू पाना, माजूरी का सामना करना, आज हम इसके बारे में पढ़ेंगे। Jessica Cox was born without arms to an American father and a Filipino mother in Arizona, America. Jessica's father William Cox is a retired band teacher and mother Inez Cox is a nurse. What Jessica learned to do with her feet, other children learn to do with their hands. Jessica एक ऐसी बच्ची है जो बग़ैर बाजुओं के, बग़ैर हाथ के पैदा हुई थी, जो जिनके वालिद, जिनके फादर अमेरिकन और मदर जो थी फिलिपिनो, एरिजोना की फिलिपिनो थी, वो अमेरिका में जेसिका जो कॉक्स पैदा हुई। जेसिका के जो फादर थे वो विलियम कॉक्स एक रिटायर्ड बैंड टीचर थे और उनकी जो मम्मी थी एनिस कॉक्स वो एक नर्स थी। जेसिका ने अपने पैरों से वो करना सीखा जो दूसरे बच्चे अपने हाथों से करना सीखते हैं। By the time she was three, Jessica was enrolled in gymnastic classes. By the time she was six, she was swimming in the backyard pool and tapping out rhythm in the dance class. Jessica जब तीन साल की थी तो उन्होंने जिम्नास्टिक क्लास ज्वाइन किया, उसमें उन्होंने परफॉर्म किया। और जब जेसिका छः साल की हुई तो उन्होंने बैकयार्ड पूल में स्विम किया और उस डांस क्लास में भी टैप किया। She took part in various activities such as gymnastic and tap dancing, often performing on stage. उन्होंने अलग-अलग तरह की एक्टिविटी की जैसे जिम्नास्टिक और टैप डांस करना, और उन्होंने स्टेज पर भी परफॉर्म किया। For Jessica, the greater challenge of being born without arms is the constant stares rather than the physical adversity. Jessica के लिए ये एक बहुत बड़ा चैलेंज था जब कि वो एक बग़ैर आर्म के, बग़ैर बाजुओं के पैदा हुई थी और वो स्वस्थ थी, अच्छी थी और वो बहुत सारे वो उसका सामना करती थी। She says, I used to get very irritated when people stared, especially when I am walking down the street or eating with my feet. Jessica कहती हैं कि मैं बहुत ही अजीब महसूस करती थी, मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता था जब लोग मुझे घूरते थे, मुझे देखते थे, ख़ासकर तब जब मैं रोड पर चलती थी और या मैं खाना खाती थी अपने पैरों के ज़रिए।
But I have learned to turn in that into something positive and use it as an opportunity to be an example of optimism. लेकिन मैंने सोच लिया था कि मुझे पॉजिटिव सोचना है और अपने आप को बदलना है और मुझे एक मिसाल कायम करना है। Jessica admits that earlier she was quite shy when she was with other children and adults. I used to feel shy about being different. I remember the first time I was on, on stage, I, it was my very first dance presentation. Jessica बहुत ही कम एज में बहुत कुछ कर लिया उन्होंने और वो कहती हैं कि मुझे बहुत शर्मिंदगी महसूस होती थी जब मैं दूसरे बच्चों के साथ रहती थी या किसी और को देखती थी। मैं अब अपने आप को बहुत अलग महसूस करती थी, मैं दूसरों को देखकर बहुत शर्म महसूस करती थी। मुझे याद है, वो बताती हैं कि मुझे याद है फ़र्स्ट टाइम जब मैं स्टेज पे थी और मेरा वो फ़र्स्ट डांस प्रेजेंटेशन था। I was so scared that I asked my dance teacher to put me in the back row. मैंने अपने डांस टीचर से कहा, मैं बहुत घबराई हुई थी और मुझे बहुत अजीब लग रहा था, तो मैंने अपने डांस टीचर से कहा कि वो मुझे बैक रो में यानी पीछे वाली लाइन में मुझे खड़ा करें। She told me there was no back row. Fortunately after the show the audience clapped and cheered for her. उनकी डांस टीचर ने कहा कि बैक रो कुछ नहीं है, पीछे कोई लाइन नहीं है, आपको आगे ही रहना होगा। और वो कहती हैं कि शो के बाद ऑडियंस ने काफ़ी मुझे चीयरअप किया और मेरे लिए तालियाँ भी बजाई।